वो मेरे को अच्छा नहीं लगा ना वो you have to edit that and start from.
दोस्तों नमस्कार, जैसे कि आप सभी जानते हैं आजकल जो है बस चारों तरफ suryakumaryadav के धूम मची हुई है। इसी में एक बुरी खबर सामने आ रही है निकल कर के जो जिम्बाब्वे और भारत के बीच मैच हुआ था उसमें जो है rohit sharma का एक फ़ैन जो है वो बीच मैदान में घुस गया, जिससे कि उनके साथ जो गार्ड ने व्यवहार किया उसको देखकर जो है rohit sharma ने उसकी कड़ी निंदा की है और कहा है कि इस प्रकार से नहीं करना चाहिए था उस गार्ड को। और इस प्रकार उसके हाथ में जो भारतीय झंडा था और जब गार्ड ने उसको पकड़ा तो और उसको खींचने लगा तो वह झंडा जो है बच्चे के साथ ही नीचे गिर गया। और दोस्तों आपको बता दें कि जब झंडा नीचे गिरा तो मोहम्मद शमी भी उसको देख रहे थे और उन्होंने जो है इसकी कड़ी शब्दों में निंदा की है। और बच्चे को इस बात का पता नहीं था कि भी इस प्रकार के नियम होते हैं, क्योंकि उसमें जो है बच्चे को साढ़े छः लाख रुपए का जुर्माना जो है आ, किया गया और इससे जो है बहुत ही आ, निंदा की गई rohit sharma द्वारा और कहा कि बच्चे को इस प्रकार के घटना नहीं करनी चाहिए थी। और ये भी कहा कि उनको जो है नहीं पता था, फिर भी जो है rohit sharma कहा जाए ये भी जाता है दोस्तों कि rohit sharma ने जो है उस बच्चे को जो उस पर जुर्माना लगाया गया था उसको फ़ाइन को पे किया है और साथ में लोगों को रिक्वेस्ट की है कि इस प्रकार की घटनाएँ ना करें और इस प्रकार जो है खेल को बाधित ना करें। यदि इंजॉय करना है तो आप वहाँ से बाहर से ही इंजॉय कर सकते हैं। और इससे जो है बाद में जो है बच्चे ने क्या कहा, बच्चे ने कहा कि मुझे जो है इस बात का नहीं पता था कि इस प्रकार से जो है जुर्माना वगैरह भी लगाया जाता है, लेकिन उसका rohit sharma ने उसको जुर्माने को पे कर दिया है और गुजारिश की है कि इस बच्चे को आज सुरक्षित छोड़ दिया जाए, इस पर और कोई इल्ज़ाम न लगाकर इसको जो है केस न चलाया जाए, इसको जो है छोड़ दिया जाए। दोस्तों इस प्रकार की घटना से आप क्या चाहते हैं आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, क्या बच्चे के साथ सही किया उन्होंने, और आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएँ। और दोस्तों यदि इंडिया को जिताना चाहते हैं तो लाइक ज़रूर कर दें। Thank you.